22 जनवरी को अयोध्या में प्रभु श्री रामलला विराजमान होंगे, मगर आज हम आपको उनके एक ऐसे भक्त से मिलाने जा रहे हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन ही भगवान श्री राम और श्री ram mandir के नाम लिख दिया। तस्वीरें आप देख रहे हैं, इनका नाम अब भोजपाली बाबा है, वैसे उनका नाम रवींद्र गुप्ता है। आज से 30 वर्ष पहले जब उनकी उम्र 21-22 वर्ष थी, अयोध्या गए थे। उस विवादित ढांचे के दौरान भी उस वक्त जब उसे गिराया गया वहाँ पर मौजूद थे और वहीं पर प्रण लिया गया कि जब तक प्रभु श्री राम का भव्य मंदिर नहीं बन जाता वो विवाह नहीं करेंगे। आ, आपसे बातचीत करते हैं भोजपाली बाबा, आप बताइए, आपसे बातचीत करना चाहते हैं। अभी भी प्रभु श्री ram mandir में ही है और ये भी वो मंदिर है जहाँ पर जितने भी कारसेवक थे, जब ढांचा गिराया गया उसके बाद जब वो भोपाल पहुँचे तो इसी प्रभु श्री राम के मंदिर में भी पहुँचे। और ख़ास बात तो ये है कि जो वहाँ से कारसेवक ईंटें लेकर आए थे वो भी इस मंदिर में लगाई गई है। आपने तो अपना पूरा जीवन ही प्रभु श्री राम के नाम लिख दिया।
प्रभु की इच्छा।
बताइए, आप कब गए थे, कितने वर्ष के थे, कौन-कौन साथ में था, क्या हुआ, कैसे आपने प्रण लिया?
मैं जब 21 वर्ष का था, वो 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे वाली कार सेवा में विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता के नाते वाहिनी में मेरा जाना हुआ था। तो यहाँ से लगभग हमारी वाहिनी में विद्यार्थी परिषद से लगभग 20-21 लोग गए थे, उनमें एक मैं भी था। तो वहाँ से गए और 6 दिसंबर को जब कार सेवा हो रही थी तो उसकी जब पूर्णाहुति हो गई तो उसमें ये आप जो सिंहासन देख रहे हैं ना हमारे मंदिर का, तो ये भी मंदिर उस समय कच्चा था।
अच्छा।
और इसी कच्चे मंदिर से मैं उस वहाँ पर जो भगवान प्रभु श्री राम का मंदिर पे जो अतिक्रमण था वो जब वो हटा तो उसमें भी जो तीसरा जब गुंबद गिर रहा था तो उस समय योगा योग से, देव योग से हमारी जो भोपाल वाली टोली थी, पुराने भोपाल वाली टोली, उस टोली में मेरा भी जाना हुआ था। तो वो टोली उस समय उपस्थित थी जब वो बीच वाला गुंबद गिर रहा था, जिसमें जैसे ये मंदिर है ना, तो ऐसे ही वो गुंबद बना हुआ था और ऐसे एक सिंहासन रखा हुआ था। तो उस समय के जो श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के जो अध्यक्ष थे श्री रामचंद्र परमहंस दास जी महाराज, तो वो उस मन सिंहासन को सुरक्षित निकालने के लिए जब आए तो हमारी टोली वहाँ पर उपस्थित थी। तो उसको हटाकर जब धूली धूल में हट रहा, जब वो सिंहासन हटी तो हमने सौगंध खा ली। हमारे अंदर भाव आया कि हम हिंदू राष्ट्र में हमको हमारे प्रभु श्री राम के मंदिर को बनाने के लिए 500 साल से संघर्ष चल रहा है और इतनी लड़ाइयाँ होने के बाद, इतने बलिदान होने के बाद हमको अभी अभी तक अभी भी ये इस दिन कच्चा मंदिर बनाने के जाना पड़ रहा है। यानी उस समय कार सेवकों ने फिर रात्रि भर में पूरा का पूरा जो, क्योंकि साढ़े पाँच सौ साल पहले 1528 में जब वो अतिक्रमण बना था तो वो 500 साल पुरानी इमारत थी, इतनी ऊंची ऊंची मोटी मोटी दीवारें थीं और उस उन मोटी मोटी दीवालों में मैं हमने जब देखा ना, वहाँ जब गए तो हजारों हिंदू सनातनी युवा पूरे कार सेवक उस पर पिल पड़े। और जब पिल पड़े और पूरा धूली धूल हो रहा था तो अब वो आदेश ये हुआ कि जल्दी से अपने को ये, क्योंकि वो कानूनी रूप में मामला फंसा हुआ था। भाई आपने ईश्वर की प्रेरणा से, प्रभु श्री राम की प्रेरणा से वो अतिक्रमण तो हट गया, हमने नहीं हटाया ना किसी संगठन ने हटाया, वो प्रभु की इच्छा थी और वो जो बन रहा है वो भी प्रभु की इच्छा है। तो जब वो हट रहा था तो उसका जो मलबा साफ हो रहा था तो पंद्रह लाख लोग एक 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 ईंट लेके चले गए, तो हम भी एक ईंट लेके यहाँ आ गए। और वो जो ईंट है वो ईंट इसी हमने ये 2004 में इसी मन, कच्चे मंदिर को पुनः बन, बनाने के लिए जब आ, हमारी यहाँ की जो समिति ने, तो हमने भी हमारा जो पोजीशन था यहाँ, हमने पोजीशन ऐसे ही हाथ जोड़ के बिल्कुल हमने खाली कर दिया।
बिल्कुल।
और आज ये देख रहे हैं आप इतना बड़ा भव्य मंदिर।
सबसे, सबसे खास बात यह है कि अयोध्या से प्रभु श्री राम जी का जो मंदिर बन रहा है, जहां रामलीला 22 जनवरी को विराजमान होंगे, वहां से खास तौर पर एक विशेष आमंत्रण पत्र भी भेजा गया है। वो भी आपने देखा कि प्रभु श्री राम के चरणों में ही भोजपाली बाबा ने चढ़ाया है। आप बताइए कि निमंत्रण भी आपको आया है, कितनी खुशी है आपके मन में इस निमंत्रण पत्र से?
ये ये जो खुशी है ये तो जन्म जन्मांतर वाली खुशी है गुरु, जीते जी मोक्ष प्राप्त हो गया। <laughs> आनंद आ रहा है अब तो।
कब जाएंगे आप?
मैं 19 जनवरी को बैतूल जिले की ओर, बैतूल जिले वाले मेरे को विदा करेंगे तो 19 जनवरी को यहाँ से निकलूंगा।
आप बताइए कि आप जब घर पर आए और आपने आपके परिवार को बताया होगा कि आपने इस तरह का प्रण ले लिया है, संकल्प ले लिया है कि शादी नहीं करेंगे, तो कैसे फिर आपके परिवार का रिएक्शन था, क्या प्रतिक्रिया थी और फिर कैसे ये भोज रवींद्र गुप्ता से भोजपाली बाबा बनने का सफ़र तय किया?
मेरी माँ अभी एक वर्ष पूर्वी बाईस बाईस दो हज़ार बाईस में छः छः अक्टूबर को शांत हुई और वो छः दिसंबर मेरे जीवन से ऐसा जुड़ा हुआ है कि छः छः दिसंबर 2021 को मैं पांचवी परिक्रमा करने के लिए उसके पैर पड़ के निकला था। तो माँ मेरी माँ से जब मेरी माँ को मैंने दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे में छः दिसंबर का संकल्प जब सुनाया तो वो रोने लगी।
नर्मदा जी के परिक्रमा।
क्यों? क्योंकि एक बनिया परिवार की महिला, उसको उसकी कामना यही रहेगी कि मेरे सारे बच्चों की शादी हो जाए, मैं अपने सामने अपने बच्चों की शादी देख लूँ। तो मेरे तीन भाइयों की शादी हो चुकी थी, वो मेरी शादी का इंतज़ार कर रही थी। तो मैंने उसको बोला कि माता राम मैं शादी नहीं करूँगा, अब यही काम करूँगा। तो वो रोने लगी। क्यों? क्योंकि उसे मालूम थी कि ये शादी नहीं कर रहा तो फिर घर में भी नहीं रहेगा।
क्योंकि मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का कार्य करने के लिए रात रात भर में, रात को हम लोग है ना श्री राम जन्मभूमि आंदोलन की वॉल राइटिंग करते थे इस भोपाल में, बड़े बड़े अक्षरों में चलो अयोध्या ABVP, चलो अयोध्या ABVP लिखते थे।
आपने तो सिर्फ कार सेवा नहीं, आप तो पढ़े लिखे हैं, आपने तो वकालत भी की, अच्छे वकील हैं आप तो।
हाँ जी, हमें डबल एम एल एल बी तक है, डबल एम एल एल बी अध्ययन हुआ है। और ए, मैंने जब परिवार में रहा, पिताजी की अस्वस्थता और माताजी की जिद के कारण, तो 2004 तक मैंने डबल एम एल एल बी तक अध्ययन हुआ, वकालत भी करी। और फिर वकालत के बाद जब शादी नहीं करनी थी और तो और क्या है कि मामला दांव पेच फंस गया था श्री राम जन्मभूमि का, है, कानूनी लंबी लड़ाई लग रही थी, तो हम फिर घर छोड़ दिया हमने। और माँ नर्मदा संगठन के कार्य और माँ नर्मदा की पैदल परिक्रमाओं में विगत 18 साल से 20 साल से उसी में लगे।
तो अब तो कोई शादी का सवाल नहीं है, अब तो आप सन्यासी बन गए।
अब सवाल नहीं, वो माँ नर्मदा वाला मामला है अब तो, माँ अब तो माँ नर्मदा वाला मामला हो गया जीवन में, यानी प्रभु श्री राम और माँ नर्मदा तो अब सनातन की सेवा में ही पूरा जीवन, क्योंकि अब सनातन का दौर नहीं आया है, दौर तो किसी और का आया था, सनातन की आंधी आने वाली, तो उसके लिए पुनः लोग लगेंगे। यानी मेरे अंदर तो ये जो आमंत्रण आया उस समय मैं 21 साल का था, और वो जो आमंत्रण आया अब मैं 52 साल का हूँ, पूरे 31 साल की थकान यूं मैया सरयू में और माँ नर्मदा में बह गई। और अब मैं फिर 21 साल का तरोताज़ा युवा लग रहा हूँ, और संगठन जो आदेश करेगा, हिंदू समाज जो आदेश करेगा, मैं पुनः उसके लिए तैयार।
जय श्री राम। तो ऐसे ही कार सेवक, <clears throat> ऐसे ही प्रभु श्री राम के भक्त, जिन्होंने अपना सारा जीवन ही प्रभु श्री राम और रामलला का जो भव्य मंदिर है उसे बनाने में समर्पित कर दिया, और आज शायद उसी का परिणाम है कि अयोध्या में इतना भव्य मंदिर बन रहा है। कैमरा पर्सन मुकेश के साथ शुभम गुप्ता, TV9 Bharatvarsh, भोपाल।